तो गाइज आज के दिन INDIAN BIKES DRIVING के Police Station में फ्रैंकलिन को होने वाली है फांसी और आज फ्रैंकलिन हमेशा के लिए हमें छोड़ के चला जाएगा। लेकिन आखिरकार ये सारे पुलिस वाले मिलके बेचारे फ्रैंकलिन को फांसी क्यों देना चाहते हैं, उसने ऐसा क्या किया है, वो वीडियो में आपको आगे पता चलेगा। बस वीडियो को पूरी देखते रहो। तो ऑलराइट गाइस, मैं आज शोरूम से न्यू जी वैगन कार लेकर आ रहा हूँ। तो गाइस देख सकते हो भाई कितनी ज्यादा मस्त लग रही है, बिकॉज गाइस मेरे पास है बाइक और भाई मैं उसको चला चला के ना बहुत ज्यादा थक गया था और ये मेरे को ना पूरी साठ लाख रुपए की पड़ी। लेकिन एक मिनट, ये चिल्ला कौन रहा है भाई, इतनी तेज कौन चिल्ला रहा है? ऐसा लग रहा है चिल्लाने की आवाज Police Station से आ रही है। लेकिन यार ये पुलिस वाले अंदर कर क्या रहे हैं? बिकॉज गाइस मैंने आज से पहले कभी भी Police Station के पास से चिल्लाने की आवाज सुनी नहीं और आज पता नहीं अचानक से कौन इतनी तेज चिल्ला रहा है Police Station के अंदर से। रुको अभी पता चल जाएगा। मैं जा रहा हूँ Police Station के अंदर। तो यहाँ पर मैं अपनी प्यारी सी जी वैगन को खड़ा कर देता हूँ। ओके वेट, यहाँ पर मुझे कोई भी पुलिस वाला नहीं दिख रहा गाइस। आज ये सारे पुलिस वाले गए कहाँ पर? बिकॉज गाइस मैंने आज से पहले कभी भी इनको ड्यूटी से हटे हुए नहीं देखा। यहाँ पर देखो बाहर कोई भी गार्ड नहीं है और अंदर भी कोई नहीं है। कुछ तो गड़बड़ है यार यहाँ पर। एक मिनट, गए कहाँ पर सारे? ओके, ओ भाई साहब गाइस ये क्या हो रहा है? बाप रे बाप, ये तो जेल में बंद कैदी को फांसी दे रहे हैं। इसका मतलब वो जो चिल्लाने की आवाज आ रही थी ना भाई, वो इसी कैदी की आ रही थी। यार ये तो मुझसे देखा नहीं जाएगा, मैं तो यहाँ से जा रहा हूँ। लेकिन यार उन पुलिस वालों ने बेचारे को फांसी देके मार दिया। लेकिन यार उस कैदी को आखिरकार इन लोगों ने फांसी क्यों दी? क्योंकि यार वो जो कैदी है ना गाइस, बहुत टाइम से जेल के अंदर बंद था और आज अचानक से सारे पुलिस वालों ने मिलकर ना उसको फांसी देके मार दिया भाई। और भाई आज मुझे पहली बार पता चला कि अपने Police Station के अंदर फांसी भी दिया जाता है। अभी तो गाइस मेरे दिमाग में ना बहुत सारे क्वेश्चन घूम रहे हैं। और गाइस पहला क्वेश्चन ये है, मैं सोच रहा हूँ कि यार इस चीज को ना मैं भी ट्राई करके देखूं और फिर देखूंगा क्या है लोग मुझको भी फांसी देंगे। भाई ये चीज सोच सोच के भी डर लग रहा है, लेकिन गाइस आगे बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। तो सबसे पहले गाइस मुझे ये देखना होगा कि ये लोग मुझे फांसी कब देंगे और एक आदमी को फांसी के लिए क्या क्या कौन कौन से क्राइम करने पड़ते हैं। तो गाइस पूरे तीस मिनट देखने के बाद मुझे तीन कमाल की चीजें पता चली। अगर मैं तीन क्राइम अपनी सिटी में कर दूंगा ना तो ये लोग मेरे साथ भी ऐसा करेंगे, यानी ये पुलिस वाले मुझे भी पकड़ के जेल के अंदर फांसी देंगे। यार वैसे तो मुझे बिल्कुल भी यकीन नहीं हो रहा है, लेकिन चलो फिर भी एक बार ट्राई करके देखते हैं। तो चलो पहला क्राइम देखते हैं। ये क्या, kill five different NPC in city. Okay मैं ये वाला क्राइम कर लूंगा तो मुझे एक डेंजर स्टार मिलेगा और ऐसे मुझे तीन डेंजर स्टार कलेक्ट करने हैं। उसके बाद ये लोग मुझे भी फांसी देंगे। तो चलो अभी जल्दी से रोड पे चल रहे पांच एनपीसी को पकड़ के जान से मारते हैं। ओके तो यहाँ पर रोड पे तो मुझे बहुत सारे एनपीसी मिल चुके हैं, लेकिन शुरुआत इससे करते हैं। आजा बेटा, भाई मुझे माफ करना, लेकिन आज मुझे तुझे मारना पड़ेगा और तेरे जैसे पांच भाइयों को मारना पड़ेगा। ओके तो चलो गाइस यहाँ पर मैंने एक को तो टपका दिया है और इसका स्कोर भी देख सकते हो ऊपर काउंट हो चुका है। और दूसरा एनपीसी वो रहा मेरे सामने। तो भाई जल्दी से आजा मेरे पास में, क्योंकि मेरे पास टाइम कम है, मुझे जल्दी से देखना है कि पुलिस मेरे साथ क्या करेगी। ओके भाई ये कहाँ जा रहा है? अरे रुकना भाई, रुक जा यार, देख तो ले मैं तुझे मार रहा हूँ भाई, इसको फर्क ही नहीं पड़ रहा, मैं इसको मार रहा हूँ, ये घूमता जा रहा है। ए ये ले, चल बेटा तू भी खत्म। ओके तीसरा ये रहा मेरे सामने। ओके तो गाइस यहाँ पर ऊपर देखो दो स्कोर अपना काउंट हो चुके हैं और तीसरा अपने सामने ये रहा। भाई तू भी आ जा।
रुक जा यार, रुक जा, बात तो कर ले मुझसे, बात नहीं करनी तो ये ले, मार खा। ओके तीसरा भी खत्म, चलो तीन हो चुके हैं गाइस, अभी दो को और मारना है जल्दी से अपने को। ओके वो रहा सामने एक और। यार इन एनपीसी के अंदर जान होती है कि नहीं होती है? यहाँ पर दो से तीन घूसों के अंदर भाई ये मर जाते हैं, लेकिन वो जो गल एनपीसी होती है ना, उन पे पाँच छह घूसों में मरती हैं, लेकिन ये आराम से मर जाते हैं। चल ले बेटा तू भी मार खा, ए ये लो। चलो भाई चार स्कोर हो चुका है अपना ऊपर, देखो एक लास्ट बचा है, वो रहा मेरे सामने। भाई तू भी आ फटाफट, जल्दी टाइम नहीं है। ए ये ले, ए चलो भाई। ओके गाइज यहाँ पर अपने को एक डेंजर स्टार मिल चुका है भाई। और यार इस स्टार के बारे में तो कंप्यूटर में भी नहीं बताया था। चलो जो भी होगा इस अपना पहला क्राइम कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट देखते हैं। ओके तो यहाँ पर लिखा हुआ है have to steal five different vehicle inside the city. तो अगले क्राइम के लिए हमें पांच डिफरेंट व्हीकल को चुराना है इस सिटी के अंदर से। और यार ये जो क्राइम है ये तो बहुत ज्यादा आसान होने वाला है, मतलब कि मुझे पांच व्हीकल को चुराना है और सारी व्हीकल गाइस सेम नहीं होनी चाहिए, सब डिफरेंट डिफरेंट होनी चाहिए। तो पहली व्हीकल ना मैं पुलिस की चुरा के लाता हूँ Police Station के अंदर से, बस पुलिस वाले मुझे पकड़ ना ले। ओके वो रही सामने, अरे भाई गिर क्यों गया? चलो कोई ना, let's go जल्दी चल। तो गाइस पहली तो अपनी व्हीकल मिल चुकी है, इसको मैं फटाफट यहाँ से चुरा लेता हूँ, बस पुलिस वाले मुझे पकड़ ना लें। तो गाइस पुलिस वालों से फांसी खाने के लिए भाई मैं पुलिस की कार ही चुरा रहा हूँ, ये देखो। तो चलो कोई ना, इसको लेके यहाँ से चलते हैं। बस कार की साउंड सुन के ना पुलिस वाले मेरे पीछे ना जाएं। ओके तो भाई बहुत सारे पुलिस वाले हैं। तो let's go guys, मैं Police Station से पुलिस की कार चुरा कर लेकर आ चुका हूँ बहुत ही आराम से। अभी इसको जल्दी से अपने घर में खड़ी कर देते हैं। इसके बाद में गाइस अपने को चार व्हीकल को और चुराना पड़ेगा इस सिटी में से। तो let's go, पहले मैं इसको यहाँ पर पार कर देता हूँ आराम से। ओके तो गाइस नेक्स्ट अपनी जो व्हीकल होने वाली है ना, तो गाइस मैं सोच रहा हूँ अगली व्हीकल ना मैं एनपीसी से ही चुरा लेता हूँ, क्योंकि एनपीसी की कार भी अपनी काउंट होने वाली है, ठीक है। ओके तो गाइस मैं रोड पर तो आ चुका हूँ, लेकिन यहाँ पर मुझे कोई कार क्यों नहीं दिख रही? ओके वो रही सामने एक, ये तो बहुत दूर है, और एक वो रही यार, वो भी काफ़ी दूर है, तो मुझे इनके पास जाना पड़ेगा जल्दी से। अरे यार भाई मैं थक गया, जल्दी मुझे अपनी कार दे दे मुझे, इसको मुझे फटाफट बाहर निकालना पड़ेगा। तो let's go guys, अपनों ने दूसरी कार भी चुरा ली है भाई, इसको भी अपने घर पे लेके चलते हैं। इसके बाद में तीसरी अपनी यूनिक व्हीकल अपने को चुरानी पड़ेगी सिटी में से। अगर अपने सेम चुराएंगे ना गाइस तो अपनी काउंट नहीं होने वाली। तो यहाँ पर अभी मैं एनपीसी से अगली कार नहीं छीनने वाला। अगली मैं सोच रहा हूँ गाइस एयरपोर्ट जाके ना एयरपोर्ट पे प्लेन को प्लेन चुरा लेता हूँ, क्योंकि वो भी गाइस एक व्हीकल है, वो भी अपनी काउंट होने वाली है, ठीक है। तो एयरपोर्ट चलते हैं जल्दी से और अपना प्लेन लेके आते हैं जो एयरपोर्ट पे खड़ा रहता है। ओके तो गाइस यहाँ पर मुझे प्लेन मिल चुका है, अभी मैं इसको लेकर सीधा अपने घर पे चलता हूँ। लेकिन गाइस यार इसको घर पे लेके जाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाला है, क्योंकि भाई ये जो है ना प्लेन उड़ने में बहुत दिक्कत करता है, और भाई इसको मुड़ा के घुमा के घर ले जाना बहुत हार्ड है। ओके तो यहाँ पर मैंने इसको उड़ा तो दिया है, अभी यहाँ से मुझे घुमाना है इसको। Let's go, जल्दी फ्रैंकलिन घुमा ले भाई, टकराना नहीं, टकराना नहीं, ब्लास्ट हो जाएगा। आराम से आराम से।
ओके तो गाइस यहाँ से तो मैंने इसको घुमा लिया है, अभी घर की तरफ को इसको मोड़ना है। अभी मैं एक काम करता हूँ, इसका इंजन है ना ऑफ कर देता हूँ यहाँ से, क्योंकि घर है मेरे सामने ही है। लेट्स गो, आराम से लैंडिंग कर ले, सेफ लैंडिंग होनी चाहिए। ओके ओके ओके, ओ भाई साहब, चलो गाइस फाइनली यहाँ पर अपनी तीन व्हीकल हो चुकी हैं। और अगली व्हीकल जो चुराने वाला हूँ गाइस वो मैं चुराने वाला हूँ शोरूम से। तो शोरूम पे जाने के लिए मुझे अपनी बाइक चाहिए जो मैं एयरपोर्ट पे छोड़ के आ गया था। ओके तो गाइस ये रही मेरी बाइक। ओके वेट, यहाँ पर प्लेन वापस से आ चुका है। चलो कोई ना, अभी हमें दोबारा ये सेम प्लेन नहीं चाहिए क्योंकि ये काउंट नहीं होने वाला। अभी अपनी बाइक को लेकर सीधा शोरूम पे चलते हैं, एक व्हीकल वहां से चुरा के लेके आते हैं। लेट्स गो फ्रैंकलिन। तो फाइनली गाइस मैं आ चुका हूँ शोरूम पे, और आपको तो पता ही है भाई शोरूम के अंदर कितनी लग्जरी लग्जरी गाड़ियाँ खड़ी रहती हैं, मतलब कि लग्जरी कार भी रहती है, बाइक भी रहती है। और अभी मुझे एक बाइक चाहिए यहाँ से, जल्दी से चल के मैं देख लेता हूँ यहाँ पर बाइक है कि नहीं है। ओके, अरे भाई साहब गाइस कितनी सारी लग्जरी गाड़ियाँ खड़ी हैं यहाँ पर, मतलब कि बाइक्स, इनमें से कोई सी भी मैं एक बाइक ले लेता हूँ। ओके तो यहाँ पर ये है, ये कौन सी है? ओके ये निंजा एस टू आर है। लेट्स गो गाइस, इसी को लेकर चलते हैं। ओके तो गाइस ये शायद अपनी चौथी व्हीकल होने वाली है। लेट्स गो गाइस, फाइनली मैं इसको भी घर लेकर आ चुका हूँ। तो यहाँ पर इसको भी जल्दी से खड़ा कर देते हैं। अभी लास्ट अपने को एक व्हीकल और चाहिए, लेकिन एक व्हीकल अभी मैं कहाँ से लाऊं? ओके एक काम करता हूँ गाइस, रोड पे ना किसी एनपीसी से छीनता हूँ और देखते हैं गाइस वो एनपीसी वाली कार काउंट होती ही नहीं होती है। लेकिन सैम अपने जो पहले एनपीसी से चुराई थी ना, वो सेम कार नहीं लेंगे, इस बार यहाँ पर दूसरी लेने वाले हैं। ओके तो ये वाली, अच्छा ये दूसरी है शायद, इसको फटाफट यहाँ से मैं इससे छीन लेता हूँ। जल्दी दे दे भाई, मेरे पास बहुत कम टाइम है। लेट्स गो गाइस, इससे मैंने छीन ली है। अब ये पांचवी कार है भाई, प्लीज़ काउंट हो जानी चाहिए। अगर हो गई तो अपना दूसरा मतलब क्राइम वाला स्टार लग जाएगा, डेंजर स्टार। ओ भाई लग गया। Okay guys finally let's go, अपना दूसरा क्राइम वाला स्टार भी लग चुका है। अभी बारी है अगले स्टार की, मतलब कि लास्ट स्टार की, तो उसके लिए अपने को लास्ट मिशन देखना पड़ेगा कौन सा है। ओके तो चलो गाइस जल्दी से लास्ट मिशन देख लेते हैं। यहाँ पर ये क्या है, killing all police in police station. अरे यार गाइस ये वाला मिशन तो बहुत ज्यादा हार्ड होने वाला है, मतलब कि ये वाला क्राइम हमें ना गाइस Police Station के अंदर जाके सारे पुलिस वालों को मारना है, और मारने के बाद अपना तीसरा डेंजर स्टार भी लग जाएगा। उसके बाद में देखते हैं गाइस क्या लोग हमको फांसी देने वाले हैं क्या नहीं। तो ऑलराइट गाइस मैं भी आ चुका हूँ Police Station में, जल्दी से अपनी एकेएम निकाल लेता हूँ और उसके बाद में सबसे पहले मैं इसको मारता हूँ। आजा बेटा ये ले। ए अरे भाई मर नहीं रहा। ओके एक मरा, उसके बाद में इसको मारता हूँ, ये दो तीन चार, भाई सब खत्म, भाई सबको मार दिया मैंने गाइस। एंड मारने के बाद ये देखो गाइस मेरा लास्ट क्राइम स्टार भी लग चुका है। लेकिन एक मिनट, बाप रे बाप, इतने सारे पुलिस वाले यहाँ पे कैसे आ गए? और गाइस ये सारे पुलिस वाले मिलके मुझे मार रहे हैं। और भाई ये देखो सारे पुलिस वालों ने मिलके मुझे बेहोश कर दिया और फाइनली लोगों ने मुझे जेल में डाल दिया भाई। और गाइस ये देखो मैंने तीन क्राइम कर लिए ना, तो ये सारे पुलिस वाले मिलके मेरे पे कितना ज्यादा गुस्सा है भाई। ये देखो मुझे मारने की कोशिश कर रहे हैं ये लोग। अब तो मुझे पक्का यकीन हो चुका है गाइस ये लोग मेरे साथ भी ऐसा करेंगे। और फाइनली गाइस ये देखो इन लोगों ने पूरा इंतजाम भी कर लिया है फ्रैंकलिन को फांसी देने के लिए, और आज फ्रैंकलिन का इस सिटी में आखिरी दिन होने वाला है। और भाई ये क्या, इन लोगों ने तो सचमुच फ्रैंकलिन को फांसी दे दी।
ये देखो गाइस बेचारे को कितना ज़्यादा दर्द हो रहा है। तो गाइस एक सब्सक्राइब फ्रैंकलिन के लिए तो बनता है यार। और कमेंट में जल्दी से लिख देना मिस यू फ्रैंकलिन. और वीडियो अच्छी लगी तो आपको इस वीडियो पे एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूँ गाइस नेक्स्ट वीडियो में। Love you all.